जी ओफाई का पासवार्ट चेंज कैसे करें सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा गूगल पे और यहां जाके आपको सर्च करने पड़ेगा लिंक मिल जाएगा आपको यहां जाके डायरेक्ट क्लिक करके यहां इस पेज को ओपन कर सकते हूं इस पेज पर आने के बाद आपको एक अप्शन मिल जाएगा वह है कि लॉग इं सबसे पर आपको यहां लॉग इन होना है लॉग इन में आपको दो चीज पूसेगा वह है कि इंटर यूजरने में पासवाड आपको दोनों ही में अड्मिनिस्टेटर दे देना है इसके स्पेली में बता दे रहा हूँ आदिमिनिस्टेटर और पासवर्ड में भी वही डाल देना है ठीक है उसके बाद आपको लॉग इन पे क्लिक करते जाना है लॉग इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहां बहुत सारे उपर आप्शन मिल जाएगा आपको आना है यहां सेटिंग्स ऑप्शन पर वाइफ़ाइ में आपको आना है यहां आपने password को जो password रहेगा उसको आप change कर सकते हो मेरे जो password यहां है मैं change कर देता हूं change करने के बाद आपको simply यहां नीचे की तरह यह save button पे click कर देना है और आपको यह पूछे का the wifi module will be restart you will be you will cause the wifi disconnections okay पे click कर देना है और इसको update कर देना है यहां आपको बोल रहा है कि apply new wifi settings now please wait for server second to active wifi functions आपको थोड़ा बहुत wait कर लेना है और फीट से आप जाइए wifi में और आपका जो आप देख रहे हो यह connected connected नहीं हो रहा है क्योंकि इसका मैंने password change कर दिया चलिए इसको मैं forget कर देता हूं उसके बाद फीट से password में दे देता हूं और देने के बाद मैं क्लिक कर देता हूं आप कर देता हूं आप देने के बाद आप देख रहे हैं यह connection ले चुका है कुछ इस तरह किसे और आप देख रहे हैं जो मेरा password है वो चेंज हो चुका है और आप इस तरह से अपना जो password है वो चेंज कर सकते हूं चलिए जिस्तों आज के लिए इतना ही अगर मेरे वीडियो के आपको पूरी बहुत जान करें मिली तो एक लाइक करना और मेरे जैनल पर अगर आपने तो सब्सक्राइब चुरू करना चुछ दिस्तों आज के लिए इतना ही तब तक के लिए गुड़ बाए